दोस्तो आदाब सलाम नमस्कार जिन दोस्तों ने जिन भाईयों ने हमारा अभी तक यूट्यूब चेनल को सब्सक्राइब नहीं क्या है वो सब्सक्राइब कर ले और गंटी के बटन को भी प्रेस कर ले जिससे नहीं आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आपको मिल ज तो दोस्तों आज हम टाइफाइड बुखार के लिए एक अर्क बनाक ना सिखाते हैं जिनको टाइफाइड बुखार है वो इस अर्क को पिएंगे तो बहुत जल्द से जल्द आपका टाइफाइड बुखार ठीक हो जाएगा टाइफाइड बुखार क्या है यह एक आंत्रिक जवर है आतों में इन्फेक्शन होने कारणी यह बुखार होता है इसमें आतों में इन्फेक्शन होता है और यह बुखार لمبे समय तक चलता है तो ऐसे बुखारों के लिए हम आपको एक अर्ख बताते हैं जिसे हम कहते हैं अर्ख बुखार टाइफाइड इस अर्ख को बनाएं और जादे से जादा फाइडा उठाएड़ इस अर्ख को पीने से आप 50-50 एमेल सुभे से आम खाली पेट पिएगे कुछ दिन पीते रहने से आपका जो टाइफाइड बुखार है वो मुकमल तरीके से ठीक हो जाएगा पेट में जो दर्द रहने लगता है आतों के इनफेक्शन के कारण खाया पिया भी नहीं जाता बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है तो ऐसे मरीजों के लिए ये अर्क टाइफाइड बुखार ले बनाए घर भी बना सकते हैं इसको बड़ा आसान है लेकिन रिजल्ट ला जवाब तो इस बुखार में आप वाइरल बुखार में भी आप इसको ले सकते हैं अब इसमें लेना का है आप ये जे चीजे हम बताएंगे ये बिल्कुल साप सुत्री लानी है बिल्कुल बहतरी अच्छी किसम की लानी है गली सडी नहीं लानी और आपको लानी है इसमे गिलोए खुस्क सापसूत्री लाए ये लानी है आपको 50 ग्राम और करंजवा ये भी आप पनसारी से ही लेकर आएंगे ये भी आपको 50 ग्राम लाना है अपसंतीन बूटी ये साप सुत्री लानी है ये भी ये भी आपको अपसंतीन बूटी लानी है पचास ग्राम और अपसंतीन लानी है आपको सोरी पच्छिस ग्राम क्योंकि ये कड़ी बहुत जादा होती है और सौंफ लेनी है आपको सो ग्राम ये चार चीजे हो गई जिलोए खुस्क पचास गिराम, करंजवा पचास गिराम, अब संतीन बुटी पच्चीस गिराम और सौफ ये लेनी है सो गिराम अब इनको सभी को दर-दरा कूट कर मोटा मोटा कूट कर इसमें 15-16 लीटर पानी डाल देना है और 10-12 घंटे भीगी रहे, भीगने के बाद आप इसका अर्क निकाले अर्क निकालने का तरीका भी हम अगली वीडियो में बताएंगे, उस वीडियो में देख लेना हमने पहले भी बताया है, हमारे यूटूब चैनल पर जाकर अर्क निकालने की विदी देख लेना आपको मिल जाएगी और हम अगली वीडियो में भी आपको अर्क निकालना बताएंगे तो इसका अर्क निकालने ना है, अर्क निकालने के बाद इसकी बारे बोतले भर लेनी है इसके अर्क में बारे बोतले भर जाएगी और इन्हें सुरक्षित रख ले और 50 ml सुबह खाली पेट और 50 ml से आमको खाली पेट पीते रहें 10-15 दिन पीने से ही आपका टाइफाइड बुखार चाहिए कितना भी पुराना बुखार हो वेह मुकमल तरीके से ठीक हो जाएगा और पेट की समस्या जो गैस बनती है आँटों में इन्फेक्शन बना रहता है वेह भी ठीक हो जाएगा 10-15 दिन खापिये आपको 2-4 दिन पीने से ही काफी रहत मिलेगी आपकी कर तो देखे बनाईए तो सही तो ये क्वेवल चार अज जा इसमें चार अज जा पर ये नुस्खा मुस्तमील है गिलोए खुस्क करंजवा अपसंतीन और सौंप इसको बनाए और फायदा उठाए बड़ा ही लाजवाब रिजल्ट है तो दोस्तों कैसा लगा है हमारा ये नुस्खा अगर आपको अच् से जादा सेयर करें सब्सक्राइब करें और गंटी के बटन को भी प्रैस करें तो दोस्तों मिलेंगे हम अगली वीडियो में नमस्कार आप सलाम करें ईस deinen कि अवल्ड प्राइब करें और दोस्तों में शारτα सेयर करें तोस्तों पाद है। करें स्वारा पाया और आपक के स्वार लगाह इंद रहिक्से प्राइब को तोस्तों मheen सब्सक्रा लंगा रहा है जए ऱत्वार्ट करें कि वाल्या हborgास